नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है कि आप कुछ चीजे भूल क्यों जाते हैं, जबकि कुछ चीजे हमेशा याद रहती हैं? या यूँ कहें कि जीवन में कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जो हमेशा याद रहती हैं और कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जिन्हें आप कुछ समय के बाद भूल जाते हैं इसका कारण है हमारे दिमाग को ठीक से काम करने के लिए डाटा को संग्रहित करने और भूलने की क्षमता की आवश्चक्ता होती है यादों को हानी पहुचाने से बचाने के लिए ऐसा करना पड़ता है इसका एक कारण यह भी है कि बढ़ती हुई उम्र के साथ ही हमारी याद रखने की क्षमता कमजोर पढ़ने लगती है और तंत्रिका तंत्र को अपनी प्लास्टिसिटी पर नियंतरन रखने के लिए ऐसा करना पढ़ता है लेकिन कभी-कभी अत्यधिक तनाव और काम के बोज के कारण भी दिमाग की याद रखने वाली तंत्रिकाएं शिथिल पढ़ने लगती है जिसके कारण हमारी याद दाश्ट कमजोर हो जाती है और हम भूलने लगते हैं हमारा दिमाग गैर जरूरी चीजों, यादों और घटनाओं को स्मृती से हटा देता है और हमें घटनाएं याद नहीं रहती है कुछ व्यक्तियों का दिमाग जरूरी और गैर जरूरी दोनों घटनाओं को याद करने की समस्या से जूचता रहता है और वे लगातार चीजों और घटनाओं को भूलते रहते हैं इस तरह भूलने की बीमारी को अल्जाइमर रोख कहा जाता है जदी आप चैनल पर नए है तो ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें